इसको बहुत आसान सवाल है इसको हम लोग कर लेते हैं फटाफट से अब इस पर फोकस करो अब एक मिनिट के लिए भी ध्यान भटकना नहीं चाहिए अच्छा तो यहाँ पर एक एक फॉर्मला नजर आ रहा है मुझे ठीक है इसको बहुत इसली मैं इसको सॉल्व कर सकता हूं ठीक है इसमें बस आप ध्यान दो what is given to me सबसे पहले जो मुझे दिया है उसको मैं अच्छे से y squared minus 2xy ठीक है यह formula है very basic formula तो इसको मैं कैसे its formula के type में लिख पाऊंगा वह मुझे देखना है so x square plus क्या मैं इसको 3y का whole square लिख सकता हूँ minus 6xy is equal to 0 ठीक है तो इसमें a तो हो गया x ठीक है इसको मैं a के terms में लिख लेता है इस formula को a minus b का whole square is nothing but a square plus b square minus 2ab ठीक है तो a क्या है इसमें a तो x है और b क्या है b इसमें 3y है ठीक है यह b है so 2ab यह fit बैट रहा है नहीं बैट रहा है एक बार इसको देख लेते हैं ठीक है ज़रूर बैठेगा so x square a square plus b b कितना 3y square minus 2 into a कितना x into b कितना 3y is equal to 0 ठीक है so 2 into x into 3y will going to give you 6xy only okay so now see now ठीक है तो यह तो formula बन गया यह तो बन गया a square plus b square minus 2ab यह होता है a minus b का whole square so this will give you x minus 3y ka whole square is equal to 0 ठीक है यह तो factor form हो गया इसको आप किसी के square को आप x minus 3y into x minus 3y लिख सकते हैं अच्छा जब आप दोनों का squaring करेंगे दोनों को अगर आप अगर आप square को 0 की तरफ shift करेंगे तो x minus 3y will give you 0 ठीक है आप आप इसके factors लिखके उसको 0 से equate कर सकते हैं मैंने square को shift किया ठीक हमेशा आपने देखा होगा अगर अगर exam में कभी ऐसा आता है x square is equal to 25 तो square वहाँ जाकर क्या बन जाता है root तो x will be nothing but root of 25 in the same way in the same way what I have done ठीक है उसी तरीके से यहाँ पर क्या है यहाँ पर है x minus 3y square so this square I have taken to the right hand side तो right hand side में 0 है root of 0 will again give me 0 so x minus 3y will give me 0 so x will be is equal to 3y आपने y upon x निकालना है so यहाँ से आजाएगा y upon x is equal to 1 upon 3 ठीक है तो यहाँ से क्या आजाएगा y is to x y is to x कितना आगया 1 is to 3 the answer is 1 is to 3